आज के लिए योग वशिष्ठ का जो सूत्र लिया है वो है, Just as the great ocean of milk became still when the Mandar mountain with which it was churned by the Devas and Asuras became still, even so the illusion of sansar comes to an end when the mind is stilled. Sansar rises when the mind becomes active and ceases when it is still. Still the mind, therefore, by controlling the breath and the latent vasanas. This worthless sansar is born of one's imagination and vanishes in the absence of imagination. It is certain that it is absolutely unsubstantial. अर्थात सूत्र कहता है कि जैसे समुद्र मंथन किया जा रहा था देवताओं और असुरों के द्वारा, और जो उसमें मंदार पर्वत डाला गया था जिससे उसे चरण किया जा रहा था, मथा जा रहा था, और जैसे ही वो पर्वत ठहरा वो समुद्र भी ठहर गया, स्थिर हो गया, शांत हो गया। ऐसे ही जो संसार का इल्यूजन है, संसार का भ्रम है, वो हमारे मन के द्वारा पैदा होता है और जैसे ही मन स्थिर होता है वो संसार का भ्रम जो हमारे माध्यम से पैदा हुआ होता है समाप्त हो जाता है। संसार हमारे मन के सक्रिय होने के साथ पैदा होता है और उसके स्थिर होने के साथ विलीन हो जाता है। इसलिए अपने मन को स्थिर करो, अपनी सांसों पर और अपनी वासनाओं पर ध्यान करो और उन्हें सम्यक बनाओ।
ये संसार जो कि व्यर्थ का जान पड़ता है, ये हमारी कल्पना से ही पैदा हुआ है और हमारी कल्पना की अनुपस्थिति में ये संसार भी समाप्त हो जाता है। और ये निश्चित है पूरी तरह कि ये जो संसार हमें दिखाई दे रहा था, इसका कोई भी सार्थकता इसकी कोई भी नहीं है। संसार और मन, संसार और कल्पना, संसार कैसे आता है जाता है, इस सबको योग वशिष्ठ का ये सूत्र हमारे सामने रखता है। अब संसार कौन सा संसार? योग वशिष्ठ किस संसार की बात करें? जो ये सामने सब है, ये लोग, ये प्रकृति, इसकी, या हम जो संसार अपना पैदा करते हैं इन सब के माध्यम से। एक संसार की जो ऑब्जेक्टिविटी है, उसकी वस्तुगत सत्ता है जो है, और एक संसार वो है जिसे हम निर्मित करते हैं अपनी कल्पना के द्वारा, अपने मन के द्वारा, वो हमारा निर्माण है। इसलिए संसार जिसे हम अनुभव करते हैं वो हमारा ही व्यक्तिगत निर्माण है, हमारा पर्सनल इन्वेंशन है। और यही कारण है कि यहाँ पर जितने लोग हैं उतने उनके संसार हो सकते हैं, हैं, उसमें कोई अंतर नहीं है। जितने लोग हैं उनके उतने अपने अपने संसार हैं और उसमें वो उस ढंग से यात्रा कर रहे हैं। लोगों के संसार टकराते रहते हैं और वही टकराव उनको परेशानी में डालता है। तो यहाँ पर उदाहरण जो पौराणिक आख्यान चलते आ रहे हैं उनका लिया है। पौराणिक आख्यान में कहते हैं कि समुद्र मंथन का जो उदाहरण है बड़ा सुंदर है, और निश्चित ही समुद्र मंथन का जो प्रतीक भी है, अगर उसके और परतों में हम जाएं तो भी वो बड़ा ही खूबसूरत प्रतीक है समुद्र मंथन का। यहाँ पर उसकी उसकी जो चर्निंग थी और उसकी जो स्थिरता थी उसके ही प्रतीक को लिया है कि एक तरफ उसमें जो पर्वत डाला गया, जैसे जो भी पर्वत की कल्पना करी है, मंदार पर्वत, और शेषनाग को उसमें रस्सी बनाया और एक तरफ देवता पकड़े थे, एक तरफ असुर पकड़े थे।
और मथ रहे थे उसको। तो कोई भी चीज जब चर्न करी जाती है तो उसमें हलचल होती है, उसमें गति होती है, और अगर चर्निंग रोक दी जाए तो ठहर जाता है। तो यहाँ पर और उदाहरण और परतों में हम ना जाएं तो जो सीधी परत की बात यहाँ पर करी गई है वो ये कि हमारा मन भी ऐसे ही है। मन से ही संसार पैदा होता है और मन लगातार एक चर्निंग में है, लगातार एक मंथन कर रहा है और उससे ही हमारा संसार पैदा हो रहा है। तो अगर वो चर्निंग, वो मथना रोक दिया जाए तो संसार भी रुक जाता है। रुक जाता क्या है? संसार गायब हो जाता है, विलीन हो जाता है, वो सीज हो जाता है। प्रकट हुआ था उस चर्निंग से और उसी से वो सीज हो गया। और भारतीय जो पौराणिक प्रतीक होते हैं, मिथक होते हैं, उनकी अपनी ही एक अद्भुत सुंदरता है। यहाँ पर हम देखें कि वो मन के संदर्भ में जब इस उदाहरण को लेकर आ रहे हैं तो ये बड़ा ही सटीक उदाहरण है, बल्कि समुद्र मंथन का उदाहरण भी मन के ही संदर्भ में है। हमारे भीतर ही देव दानव दोनों वृत्तियां बसती हैं और दोनों वृत्तियों को पौराणिक आख्यान कहते हैं कि वासनाएं बांधती हैं। देवता भी वासना मुक्त नहीं है, असुर भी वासना मुक्त नहीं है। देव को भी कुछ चाहिए और असुर को भी कुछ चाहिए, सबको कुछ चाहिए। और जब तक कुछ चाहिए तो बंधन है, संसार है। हमारे मन की यही दो वृत्तियां, अगर हम इनको बहुत ही सरल ढंग से देखें, एक सकारात्मक वृत्तियां और नकारात्मक वृत्तियां, सृजनात्मक और विध्वंसात्मक वृत्तियां। विध्वंसात्मक वृत्तियों को हम असुर की तरह देखें और जो सृजनात्मक वृत्तियां हैं उनको हम देव की तरह देखें। लेकिन दोनों में कुछ चाहिए। व्यक्ति सृजन की तरफ जाए या विध्वंस की तरफ जाए, उन दोनों स्थितियों में उसको कुछ न कुछ चाहिए होता है। ये ये जो मंथन है ये चल रहा है। समुद्र अपनी जगह पर है, मन का समुद्र अपनी जगह पर है। अब मन का समुद्र क्या है? विचारों का जो उत्पन्न होना है, उनका जो घटना है, वो तो घटता है अपने ढंग से और अपनी जगह पर बना रहता है।
संभावनाओं की पृष्ठभूमि जो मिलती है, जो फील्ड ऑफ पॉसिबिलिटीज है, वो अस्तित्वगत रूप से मिलती है, अपनी जगह बनी रहती है। इन दोनों चीजों में सब अस्तित्वगत है। फिर ये मंथन कहां से शुरू होता है? चर्निंग। मन अपने में समस्या नहीं है। योग वशिष्ठ के इस सूत्र को देखें तो मन के बारे में एक बड़ी आधुनिक वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक समझ हमारे सामने है और इतने पहले उस मनोवैज्ञानिक समझ को ऋषि कह रहे हैं। इसको देखें, ये सुंदर, कितनी सुंदर बात है। उनका कहना है कि मन अपने संभावित रूप में, पोटेंशियल फॉर्म में तो रहता है, समस्या होती उस चर्निंग वाले मन से। ये जो संसार, समस्याएं, वासनाएं, सफरिंग, ये सब पैदा होती है उस चर्निंग से। इसी को मैं कहता हूं, एक है विचारों का जगत जिसके हम तटस्थ दृष्टा हो सकते हैं, और फिर एक जगत है जब हम उन्हीं विचारों की चर्निंग शुरू करते हैं, उनको मथना शुरू करते हैं। एक घटना हुई, अच्छी थी, बुरी थी, हम नहीं जानते, वो बस थी। एक व्यक्ति है, अच्छा है, बुरा है, हम ठीक ठीक नहीं जानते। हम अपने जीवन में अपने निर्णय ले सकते हैं, आगे जा सकते हैं, जो हमको करना है हम कर सकते हैं, वो बात अलग है। हमने निर्णय लिए, हम आगे गए तो वो एक स्पष्टता है। लेकिन हम किसी व्यक्ति, परिस्थिति, विचार, विचारधारा, विचारणा, इन सबको हम या तो अच्छा बनाना चाहते हैं या इनको हम बुरा सिद्ध करना चाहते हैं। ये है मंथन, चर्निंग। अब ये सब अंदर कोलाहल चलेगा, अंदर के देव और असुर जो हमारे अंदर टेंडेंसीज के रूप में है, वृत्तियों के रूप में, वो इस चर्निंग को चलाएंगे। तो हमारा संसार सामने आएगा। संसार में कोई बुराई नहीं है। योग वशिष्ठ ये नहीं कह रहा है कि संसार बुरा है, वो कह रहा है ये देखो कि ये आता कहां से है। अगर मन स्थिर हो जाए, संसार भी विलीन हो जाता है। वो जो प्रक्षेपण था, वो जो निरंतर एक प्रोजेक्शन चल रहा था, उस चर्निंग के माध्यम से, मथने के माध्यम से वो समाप्त हो गया। और ये जो फासला था देव और असुर का, वो भी समाप्त हो गया। हमारे भीतर एक तटस्थता आई, वो हमें ले जाएगी संसार से पार।
मूल बात यह है, इस तरफ इशारा कर रहा है ये सूत्र। अब संसार तो प्रकट होता ही है अनेक अनेक रूपों में, तो इसीलिए सूत्र कहता है जब ये बात देख ली हमने कि ये जो हमने अपनी वृत्तियों और वृत्तियां कैसे बनी थी, हमारे अनुभव, हमारी स्मृतियां, हमारे संस्कार, हमारी जितनी भी जीवन की धाराएं थीं जो हमें प्रोग्राम कर रही थी, हमारे अंदर एक कंडीशनिंग डाल रही थी, उन्होंने इन वृत्तियों को रचा था, अच्छी बुरी, हमारे भीतर के देव, हमारे भीतर के असुर। और फिर उनके ही टकराव से, उनके ही टकराव से ये संसार बना था। ये संसार बहुत शुभ संतुलित भी हो सकता है, बहुत सुंदर भी हो सकता है, और वो चर्निंग अगर विकृत हो जाए तो हमारा संसार भी विकृत हो सकता है। व्यक्ति के चुनाव क्या होंगे कि वो एक सार्थक सुंदर संसार में रहना चाहेगा, विकृत संसार में नहीं रहना चाहेगा। संसार विलीन हो जाएगा, इसका अभिप्राय ये तो नहीं है कि संसार खत्म, वो खत्म, दुनिया खत्म। हम हैं तो संसार रहेगा। अब ये चुनाव है कि ये संसार सत्यम शिवम सुंदरम वाला रहेगा या ये अशुभता वाला रहेगा। पौराणिक मिथक यही देव और असुर के संग्राम को दिखाते हैं। ये देवत्व से भरा रहेगा या ये जो हमारी आसुरी वृत्तियां हैं उनसे भरा रहेगा। और समुद्र मंथन में ही फिर एक तीसरी चीज भी लाते हैं, वो सबसे महत्वपूर्ण है, न देवता न असुर। चर्निंग होगी और जब उसमें तमाम तरह के लोभ होंगे, वासनाएं होंगी, तो बहुत कुछ उसमें निकलेगा, धन निकलेगा, संपदा निकलेगी। समुद्र मंथन में यही तो दिखा रहे हैं, ये निकला वो निकला, और अंत में निकलेगा अमृत। अमृत कोई बोतल में बंद चीज नहीं है, अमृत है वो समझ जो हमें इस सब के पार ले जाती है। लेकिन अमृत निकलेगा उसके पहले हलाहल भी निकलेगा, ऐसा विष जो हमारे लिए संभव नहीं है उसको आत्मसात कर पाना।
कहानी यही तो कहती, देवता असुर किसी के बस की बात नहीं थी, ऐसा हलाहल। तो उन्होंने शिव को पुकारा, शिव ने उसे धारण किया। <clears throat> अर्थात देव और असुर से परे अपने भीतर के शिवत्व को पुकारना पड़ेगा। हमारे भीतर का शिवत्व, हमारे भीतर का साक्षित्व, हमारे भीतर की वो परम स्थिरता, हमारे भीतर की वो स्थित प्रज्ञ शून्यता, वही शिवत्व है। और वो हलाहल को धारण करती है। उसके बाद अमृत में प्रवेश होता है। तो संसार में जब तक ये मारामारी चलेगी, सब कुछ होगा और उसके अंत में हलाहल आ ही जाएगा। ये एक समस्या है और संसार का यही एक ताना बाना है जो लोगों को विचलित करता है। ये संसार की जो भाग दौड़ है और ये मन के भीतर चल रहा ये जो निरंतर संग्राम है, ये कभी अच्छी चीज़ों में ले जाएगा, कभी बुरी चीज़ों में ले जाएगा और अंत में एक विनाश की ऐसी धारा भी निकलेगी जो सब कुछ को नष्ट करेगी। वही हलाहल है, सब कुछ समाप्त होगा। चाहे कितनी भी संपदा आई हो, चाहे कितना भी सुख आया हो, लेकिन उसके पीछे हलाहल की धारा चली आ रही है हमारे संसार में। संसार का यही दुख है। अब इस दुख के जब पार जाना है तो Yog Vashishtha का सूत्र कहता है, मन को समझो, मन को स्थिरता में लाना जानो। जैसे वो मंदार पर्वत वहां पर ठहर जाए और समुद्र शांत हो जाए, तो इस मन में उतनी ही स्पष्टता और दृढ़ता लाओ जैसे उस पर्वत में थी। अब उसके लिए ध्यान के दो उपाय Yog Vashishtha कहता है, इसलिए अपनी सांसों और अपनी वासनाओं का अवलोकन करो और उनमें संयम लाओ, उनको संतुलित करो। सांसें हमारे सीधे विचारों से जुड़ी हैं। ये जो निरंतर हम मथते रहते हैं ना, चर्निंग, कुछ लोग तो मथते रहते हैं, कुछ लोग इतना मथते हैं हर बात को कि उनसे लोग दूरी भागते रहते हैं। सुबह के न्यूज़ सुन लें, सोशल मीडिया का कोई मैसेज, उनकी चर्निंग शुरू, वो दही मत रहे। अब उनके मथने से मक्खन और वो घी तो निकलता नहीं है, उसमें पता नहीं क्या क्या अजीब से केमिकल वाले कुछ पॉइजनस झाग निकलते हैं। एक मैसेज सोशल मीडिया पे किसी को सुबह सुबह मिल जाए, अच्छा, उसको अपनी बुद्धि के अनुसार लगा कि ये बड़ा ज्ञान का है। ज्ञान का है कि नहीं ये तो पता नहीं, उसकी जो बुद्धि और क्षमता थी उसको लगा। अब उसकी चर्निंग शुरू, जितने उसके कॉन्टैक्ट लिस्ट में होंगे सबको उसको फॉरवर्ड करना है। ज्ञान है, ज्ञान का प्रसार करना चाहिए, सुन रखा है, ऋषि मुनि कह गए हैं ज्ञान बांटना चाहिए। ये नहीं उसको पता सुबह सुबह लोगों की नींद क्यों खराब करनी है कि ये मैसेज फॉरवर्ड करो। कुछ लोग बड़े धार्मिक भाव से ही चर्निंग करते हैं। योग वशिष्ठ ऐसे लोगों को असुर कहता है। और असुरों को देखिए वहां पौराणिक कथा में कहाँ लगाया था, वो जो नाग है उसके फन की तरफ, यानी कि वो कुछ ना कुछ उनको भी वही फन वाले काम करने हैं, फन और फन। अब ये नहीं पता होगा योग वशिष्ठ में कि इंग्लिश का फन भी उसी फन से बन जाएगा जो फन था। और कभी-कभी ये ताज्जुब की बात नहीं कि ये जो सांप का फन है जिसको हम कहते रहे हैं हिंदी में, और वो संस्कृत से निकला, और इंग्लिश में भी वो फन कहीं वही से बन गया होगा। फन है, फन का फन कब व्यक्ति को डस ले पता ही नहीं चलता। सब लोग डसे घूम रहे हैं उससे। तो एक तो चर्निंग, एक समाचार सुन ले उसकी चर्निंग, लोगों के अंदर मत रहे लगातार उसको। तो सूत्र कह रहा है कि अपनी सांसों पर ध्यान ले जाओ, इससे बेहतर है। अब चाहे वो योग सूत्र हों, विज्ञान भैरव तंत्र के सूत्र हों, भगवान Buddha की विपश्यना हो, सब सांसों के इस ध्यान पर जाने की बात कहते हैं, क्योंकि सबको देर सबेर ये बात समझ में आ गई थी, हमारी सांसों का और हमारे मन की हलचल का पूरा रिश्ता है। और इसके साथ ही यहाँ पर जोड़ दिया वासनाएं, यानी कि जो अनकंट्रोल्ड डिजायर्स हैं, बस भाग रही हैं, ये करें वो करें, ऐसा करें, ये चाहें वो चाहें। तो इसमें सुझाव क्या दिया है ऋषि ने, इनका सम्यक अवलोकन करो। कुछ करने की अभी आवश्यकता नहीं कि उनके पीछे भागो, लेकिन इतना तो कर ही सकते हैं कि उनको हम देख सकें, भीतर उठती हुई इच्छाओं वासनाओं को देखें, थोड़ा थमें, सांसों को देखें, उनका अवलोकन करें। विपश्यना भी तो है, just watching the stream of breathing, बहती हुई सांसों की धारा को बस देखना, उसी की बात कह रहे हैं। एक इच्छा उठी, वासना उठी हमारे अंदर, ऐसा करते हैं। करने से पहले थोड़ा ठहरो, उसको देखो, उसका अवलोकन करो। हो सकता है वो महत्वपूर्ण हो, प्रासंगिक हो, हो सकता है अप्रासंगिक हो। थोड़ा अगर उसको देखेंगे तो कई बार अप्रासंगिक होगी तो गिर जाएगी, फिर उसमें वो जोर, वो पकड़ नहीं रह जाएगी, खो जाएगी।
अगर उसमें कुछ महत्व होगा तो वो आगे जाएगी। हमारा जो ये तटस्थ अवलोकन है, ये हमको ऐसे ही आगे ले जाता है। अगर उसमें कोई सार होता है तो चीजें बचती हैं, सार नहीं होता है तो समाप्त हो जाती हैं। सूत्र कहता है कि ये जो संसार है ये हमारी कल्पना से निकला है और कल्पनाओं के उन अनुपस्थिति में ये संसार भी विलीन हो जाता है। वर्थलेस अनसब्सटेंशियल उसको कहा है, वर्थलेस अनसब्सटेंशियल निश्चित है। कल्पना, कल्पना ही कल्पना है। कल्पना एक शक्ति है। अब इमेजिनेशन जो है वो एक बहुत ही हमारे अंदर की महत्वपूर्ण शक्ति भी है, पावर है, लेकिन उसको रियलाइज करना पड़ेगा कि वो कल्पना की शक्ति क्या करेगी और क्या कर सकती है। अगर हम आज विज्ञान का इतना विकास देखते हैं, साहित्य है, कला है, वो सब कल्पना के ही विकास से तो आगे गया है। कल्पना ने ही उसको यहाँ तक पहुंचाया है। और अगर हम इस कल्पना का दुरुपयोग करते हैं तो भी हमारा संसार विनष्ट होता है। आमतौर से जो हमारा संसार है वो हमारी ऐसी ही अराजक कल्पनाओं से ही फैला हुआ है। अराजक कल्पनाएं। सुख है तो हमारी एक कल्पना है, दुख है तो हमारी एक कल्पना है। सुख इसलिए कल्पना है क्योंकि हमें लगता है कि यहां पर सुख मिलेगा, है नहीं है हमको नहीं पता। हमारे जो वासनाओं की दौड़ है वो बताती शायद यहां पर शायद ऐसा कर लें इसमें सुख मिलेगा, और हम पाते हैं नहीं मिला। इस सुख की तलाश में व्यक्ति कितना टूटता है, बिखरता है, उसका जीवन गवाह है। जहां जहां उसने सुख खोजा वहां वहां उसको एक मरीचिका मिल गई। फिर दुख जो है वो भी एक कल्पना है। उसका दुख जो उसके संसार में आया है, एक है परिस्थिति की वास्तविकता और एक है उसके अंदर से उपजी कल्पना। वास्तविक स्थिति से कल्पना प्रायः अधिक भयावह होती है।
कल्पनाएं शत्रु बना देती हैं, मित्र बना देती हैं। कल्पनाएं दंगे करा देती हैं, क्योंकि व्यक्ति ने कुछ ऐसा कल्पित कर लिया कि ये गलत है, ये सही है, ये शत्रु है, ये मित्र है, और उलझाव शुरू, दंगे फसाद शुरू, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग इज पॉसिबल। तो सूत्र कहता है कि पहले तो ये देखें कि ये जो संसार है ये वर्थलेस और अनसब्सटेंशियल है। कौन सा संसार? ये नहीं कि हम कहें कि ये पेड़ पौधे, लोग, ये सारा जीवन जो सामने दिखा रहा है वर्थलेस है, तो कुछ वर्थ की चीज कहीं और होगी उसको ढूंढते नहीं। सूत्र कह रहा है कि जो सामने दिख रहा है हमारी कल्पना का प्रोजेक्शन है। ये मित्र, ये शत्रु, ये प्रेमी, ये प्रेयसी, ये अच्छा, ये बुरा, ये साधु, ये शैतान, सब हमारी कल्पनाएं हैं। उनमें से कुछ कल्पनाएं हमको सुख में ले जाती जान पड़ेंगी, कुछ दुख में ले जाती हुई जान पड़ेंगी। और ये सब व्यर्थ है, वर्थलेस है, अनसब्सटेंशियल है। इसको एक बार देखें। उसको देखने के बाद हमारे अंदर शांति और स्थिरता आती है और हमारी कल्पना विश्राम करती है, और उसके साथ ही ये वर्थलेस और अनसब्सटेंशियल, यानी कि ये जो व्यर्थ प्रयोजनहीन संसार है, ये विदा हो जाता है। संसार अपनी जगह ही रहता है, जो जैसा है वैसा ही होता है। हमारी कल्पना से उपजा संसार समाप्त हो जाता है। अच्छा बुरा जो कुछ भी हमने बनाया था वो सब समाप्त हो गया। अब हम उसमें उलझ नहीं रहे हैं, वो व्यर्थ ही था। इस संसार की व्यर्थता को देखना है तो पहले के लोगों के पास कम उपाय थे। आज जो सबसे व्यर्थ का काम होता है हमारे समय में, 24/7 टीवी पर जो डिबेट्स होती हैं, उन डिबेट्स को देखिए। समर्थन में बात कहें, विरोध में कहें, इधर कहें उधर कहें, सब वर्थलेस और अनसब्सटेंशियल बातें हैं। उनका क्या मतलब है, उनमें क्या रखा है? कुछ भी तो नहीं है। थोड़ी भी कोई अपनी समझदारी का उपयोग करेगा तो वो तटस्थ हो जाएगा, डिटैच हो जाएगा। क्या चल रहा है? ये वामपंथी विचारधारा, ये दक्षिणपंथी विचारधारा, क्या मतलब है?
ये सब अनसब्सटेंशियल वर्थलेस चीजें। तो ये संसार ना विचारधाराओं से चलता है, ना किसी तरह के प्रक्षेपणों से चलता है। उसकी अपनी एक वास्तविकता है, उसकी अपनी एक मूल सत्ता है, और वही इस हलाहल को पार करके जब हम अमृत में जाएंगे तब हमको पता चलती है। अमृत का अर्थ इस क्षणभंगुरता के पीछे, इस ट्रांजिएंट स्टेट के पीछे छुपा हुआ शाश्वत इटर्नल, वही अमृत था। और इस प्रतीक में यह भी देखिए, शिव ने जब हलाहल पिया, जो कहानी कहती है, तो कंठ में रोक लिया। और इतनी प्यारी सी ये छोटी सी प्रतीक की बात, इसके इसके भी मल्टीपल लेयर्स हैं इस सिंबल के। यहाँ पर भी इसकी बहुत परतें अलग अलग ढंग से खोली जा सकती हैं। ऋषि लोग बड़े अच्छे स्टोरी टेलर हैं, लेकिन कंठ में रोक लेने का तात्पर्य ही ये है कि व्यर्थ की बातें, व्यर्थ की बकबक, इन सबको पहले समाप्त होने दो। ये जो गले में इचिंग होती है व्यक्ति के, सुगबुगाहट सुरसुरी होती है ना, बिना बोले रहा नहीं जाता, उससे चैन नहीं पड़ता उसको। कुछ जान ले तो ज्ञान बांटने का बेचैनी पकड़ लेती है, कुछ और हो अच्छा तो अच्छा कहने की, बुरा तो बुरा का अतिरेक कह डालेगा, अच्छा तो अच्छे का अतिरेक। सम्यक संतुलित बैलेंस्ड नहीं है। और पहले ही वो कह चुके हैं कि सांसों और वासनाओं को देखो, देखने से क्या होगा, सम्यकत्व आएगा। तो संसार में जितना विष व्याप्त है, अगर हम देखें वो हमारे कंठ और हमारी वाणी। हमने इतना अनर्गल बोला, हमने इस गले का इतना अनर्गल यानी कि व्यर्थ उपयोग किया, और उसी से ये वर्थलेस और अनसब्सटेंशियल वर्ल्ड पैदा हो गया। तो क्या आएगा इसके बाद, जब ये इस पर हमारा ध्यान जाएगा? मौन, साइलेंस, स्टिलनेस। आवश्यक होगा तो बोला जाएगा, नहीं आवश्यक होगा तो बोलने का क्या मतलब है। लोगों के संबंध बोल बोल के खराब हो गए हैं, संसार बोल बोल के खराब हो गया है, लोगों की पूरी जो खिलावट हो सकती थी वो इन प्रवचनों के कारण खराब हो गई है।
क्योंकि किसी के भी गले में सुगबुगाहट उठी उसको तुरंत प्रवचन देना है। बहुत बड़ी बीमारी है। और उससे निकलेगा क्या? हलाहल। और कथा कहती है, जो ये सूत्र भी उसी ओर इशारा कह रहा है, पहले उस मंथन को ठहर जाने दो, स्थिरता आने दो, और जब वो स्थिरता आए, अंतर्मन इतना शांत हो उस मंदार पर्वत की तरह, जो भी मंदार पर्वत रहा होगा, यानी कि हम कल्पना ये कर सकते हैं कुछ विशाल पर्वत, और वो स्टिलनेस का सिंबल है, स्थिरता का सिंबल है। स्थिरता को ही हम स्थिर नहीं रहने देते, उसी से हम अपने मन को मथते हैं। तो स्थिरता पर जाएं, stillness that is always available within, inner stillness, और उस स्थिरता से, स्टिलनेस से हम वहां प्रवेश करेंगे जो है। और संसार जो हमें दिखाई देता है वो है हमारे जो होना चाहिए, जो हमारी कल्पना है, जो हमारी सनक है, झक है, हमारी चॉइसेस हैं, हमारे आरोपण है, प्रोजेक्शन है, उनसे निकली हुई एक घटना। ये सब जाएंगे तो जो है वास्तविक उसमें प्रवेश होगा और वो सुंदर है।